आप खाएं पैसा और आपके खिलाफ कार्रवाई ना हो, क्या ये संभव है? आप आज कहते हैं ईडी इस्तेमाल की जाती है। हाल फिलहाल में ईडी का एक एक्शन आपने देखा है। ईडी के उस एक्शन से पहले सीबीआई का एक केस Supreme Court के सम्मुख प्रस्तुत हुआ दिल्ली की शराब पॉलिसी के संदर्भ में। Supreme Court ने अपनी ऑब्जर्वेशन में राष्ट्रीय स्तर पर पूरे देश को बतलाया कि 338 करोड़, 338 crore rupees of scam has happened. This is Supreme Court's observation with regards to the liquor scam when the Manish Sisodia versus CBI case was referred to for bail. Is the Congress party of the opinion that the Supreme Court of India is taken an anonymous, uh, anonymous position? Supreme Court ने तो एविडेंस देखकर अपनी ऑब्जर्वेशन दी होगी ना, तो क्या Supreme Court भी गलत है?
तो अब केजरीवाल चुनाव के पहले जेल में है तो उनका कहना है पॉलिटिकल वेंडेटा है।
आप अगर उन आप ही के चैनल, मैं आप ही के चैनल के संदर्भ में बात कर रही हूँ, आपकी चैनल में आपने रिपोर्ट किया शीश महल के बारे में, और तो किसी ने रिपोर्ट नहीं किया। शीश महल के कागज आप दिखा दीजिए ना। तो महल बनाए वो, महल कैसे बना और जनता की तिजोरी कैसी लुटी, अगर वो प्रश्न आप कर लें या हम कर लें तो गलती हमारी है। 9 बार ईडी ने समन किया, वो क्या कहते हैं, अरे हमने जवाब दे दिया। अरे खत थोड़ी ना है जिसका जवाब देना है, समन है, प्रेजेंट होना है। और आपको जब समन करते हैं तो क्या कहते हैं कि आपके पास अगर इस संदर्भ में कोई जानकारी है, तफ्तीश में हमारी मदद कर दीजिए, यही तो कहा ना। 338 करोड़ Supreme Court ने एविडेंस पाया है। ये जो रिमांड हुई है उसमें क्या कहा गया, 3 बार मुख्यमंत्री स्वयं घोटालेबाजों से स्वयं मिले हैं डील पक्की करने के लिए। उनमें से एक मुलाकात होती है दिल्ली की सेक्रेटेरिएट में। कोई भी जो सरकारी तंत्र को जानता है, अगर आप मुख्यमंत्री के ऑफिशियल कार्यालय में जाकर किसी से मिल रहे हैं, आपकी एंट्री एग्जिट टाइम स्टैम्प्ड होती है। बैंक के ट्रांसफर्स हैं, IT की रेट्स तो छोड़िए, बैंक का ट्रांसफर है, तो एविडेंस ना देखा जाए।
लेकिन Arvind Kejriwal,
और evidence देखकर अगर एजेंसी कहे कि आप थोड़ा अगर जवाब दे दें तो पुष्टि हो जाएगी, आप वो जवाब भी ना दें।
पर उनका कहना है चुनाव से पहले ही क्यों?
आप 9 बार पहले बुलाए जा चुके हैं, तो क्या आप जानबूझ के 9 बार समन स्किप कर रहे थे ताकि चुनाव तक आपको कोई हाथ ना लगाए? जबकि अगर आप रिमांड की एप्लीकेशन देखिए, उसमें लिखा है आपने पैसा कहां इस्तेमाल किया, गोवा के विधानसभा के चुनाव में इस्तेमाल किया, और उल्लेख है पंजाब के चुनाव में भी इस्तेमाल किया। ये पैसा जो लूट रहे हैं, स्कैम कर रहे हैं, थोड़ा घर पे रख रहे हैं, थोड़ा अपनी राजनीतिक शक्ति को बढ़ाने के लिए कर रहे हैं। तो आपको लगता है ये जो लूट चुके हैं पैसा दिल्ली से, ये निष्पक्षता से ये वाला चुनाव लड़ने वाले हैं?
तो आप चुनाव में निष्पक्षता लाने के लिए अरेस्ट कर रहे हैं केजरीवाल को?
मैं अरेस्ट नहीं कर रही हूं, वही तो विषय है, ईडी कर रहा है भाई। तो आप ये कह रहे हैं कि मैं as an organisational head Arvind Kejriwal secretariat में बैठ के स्कैम कैसा हो उसका लेन देन करे, मनीष सिसोदिया का सेक्रेटरी, और ये सारे जो आपको दस्तावेज आपने दिखाए हैं ये नाविका जी, उसमें व्यक्ति मैजिस्ट्रेट के सामने बिना किसी ऑफिसर के प्रस्तुत होता है। मैजिस्ट्रेट कहता है आप जो कह रहे हैं आप बिना किसी भय के कहे आप वापस ले सकते हैं अपना स्टेटमेंट। वो व्यक्ति कहता है नहीं, मैजिस्ट्रेट के सामने अब लिखिए। वो व्यक्ति जो मनीष सिसोदिया का पर्सनल सेक्रेटरी है, अब मनीष सिसोदिया का पर्सनल सेक्रेटरी नाविका कुमार ने तो नियुक्त नहीं किया। मनीष सिसोदिया का पर्सनल सेक्रेटरी कहता है Arvind Kejriwal मुझे घर पे बुलाते हैं, मनीष सिसोदिया सामने बैठे हैं, कहते हैं ये पॉलिसी होगी और इस पॉलिसी में 12% का या किसी परसेंट का प्रॉफिट मार्जिन होगा, ये जस की तस पॉलिसी उठा के रख दो। ये वक्तव्य किसका है? मनीष सिसोदिया के पीएस का या पीए का है, जिसको मनीष सिसोदिया ने नियुक्त किया है।
तो
आप स्कैम करो, आप पैसा खाओ, आप सेक्रेटरिएट में डील्स करो, आप चुनाव में चुनाव को प्रभावित करने के लिए लूट का पैसा भेजो, लेकिन आप पे कार्रवाई ना हो। आपको ईडी बुलाकर पूछे भी नहीं कि साहब इतना सारा मनी ट्रेल मिला है, आपका नाम आ रहा है, क्या आप मिले थे? वो ना पूछे।